Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे prachin itihas बीए चतुर्थ सेमेस्टर के लगभग और लगभग 120 से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में, जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे जिनकी भी परीक्षाएं लगी हुई हैं। ओके, तो कुछ विश्वविद्यालय हैं जिनकी ऑब्जेक्टिव परीक्षा होगी उनके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। इसके अलावा जिनकी लिखित परीक्षा भी होगी उनके लिए भी बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि इसमें आप तथ्यात्मक जानकारी प्राप्त करेंगे। जो कि जब आप लिखित परीक्षा दे रहे होंगे तो उसमें आपको तथ्य अगर लिखेंगे बीच-बीच में, यानी कि जो फैक्चुअल जानकारी होती, जो फैक्ट होता है, तो खास करके आपके उत्तर को और अच्छा वो बनाता है और एक प्रकार से वास्तविक धरातल पर आपके उत्तर को जा करके रखता है। तो कहीं ना कहीं पे यह वीडियो सभी हमारे जो है भाइयों बहनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल एक प्रकार से वीडियो है और एक ही वीडियो के माध्यम से पूरे के पूरे संपूर्ण सिलेबस से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न, लगभग 120 से अधिक ही प्रश्नों को हमने इसमें रखने का प्रयास किया है, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब बार-बार यही कहना उचित नहीं है, इसीलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। new model paper है 2023 की परीक्षाओं के लिए, prachin itihas यानी ancient history के बारे में बात कर रहा हूँ, जिसमें आपको पढ़ना क्या है। Ancient history में आपको बता दूं कि जैसे कि जब आप एंशिएंट, एक होता है history, केवल history, जब से नई शिक्षा नीति लागू हुई 2020 से, तब से केवल history आपको एक होता है history और एक होता है prachin itihas या प्राचीन भारतीय इतिहास, पुरातत्व एवं संस्कृति, यानी कि ancient history, ठीक है, ancient Indian history, architecture and culture जो होता है उसके बारे में आपको पढ़ना पड़ता है, ठीक है। यानी कि एक प्रकार से जो पुरातत्व होता है, संस्कृति होती है उसके बारे में। तो prachin itihas और इतिहास, ये दो इतिहास आपको पढ़ने होते हैं हर एक सेमेस्टर में। तो अगर आपने इतिहास लिया है, केवल इतिहास, तो उसमें आपको मध्यकालीन इतिहास पढ़ना पड़ेगा, जो कि मैंने आपको पूरा बताया था, आपको देखिए, आप देखे होंगे, तो उसका model Paper मैंने दे दिया है, ठीक है। अगर आपने ancient history लिया है, prachin itihas, तो आपको ये पढ़ना है prachin itihas का यह वीडियो। तो वो history के नाम से आपके model Paper उसका पहले मैं दे चुका हूँ और ये एक प्रकार से prachin itihas वाला है। बीए द्वितीय वर्ष चतुर्थ सेमेस्टर यानी कि BA 2nd year 4th semester में आपको पढ़ना क्या है भाई, पढ़ना है political history of south India, यानी कि दक्षिण भारत का राजनीतिक इतिहास, ठीक है। कब से कब तक, तो 100 ईस्वी से लेकर के 1300 ईस्वी तक के इतिहास के बारे में आपको पढ़ना है, वो भी दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में। इसका सिलेबस अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो सिलेबस देख लीजिएगा। सिलेबस में आपको ये बता, मतलब कि खास करके 100 ईस्वी से लेकर के 1300 ईस्वी तक का जो इतिहास है, दक्षिण भारत का इतिहास है, उसके बारे में कौन-कौन सी पुस्तकें हमको जानकारी देती हैं, पहला चैप्टर। दूसरे चैप्टर में आपको संगम साहित्य के बारे में जानना है, ठीक है। तीसरे में पल्लव वंश के बारे में, चौथे में राष्ट्रकूट वंश, पांचवें चैप्टर में वातापी के चालुक्य वंश के बारे में, छठवें में बेंगी, बेंगी के चालुक्य वंश के बारे में, सातवें चैप्टर में कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में, आठवें चैप्टर में आपको चोल वंश के बारे में पढ़ना है। नौवें चैप्टर में सुदूर दक्षिण के जो चोर मतलब चेर और जो पांड्य राजवंश है उनके बारे में पढ़ना है। दसवें चैप्टर में आपको क्षेत्रीय राजवंश के बारे में पढ़ना है, रीजनल डायनेस्टीज के बारे में। और इसके अलावा ग्यारहवें चैप्टर में आपको दक्षिण पूर्व एशिया में जो भारतीय संस्कृति का जो एक प्रकार से फैलाव हुआ यानी प्रसार हुआ है उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। और लास्ट चैप्टर में आपको पढ़ना है दक्षिण भारत में सामाजिक और आर्थिक जीवन। और इस प्रकार से आपका पूरा सिलेबस समाप्त हो जाएगा। लगभग ज़्यादा लंबा सिलेबस नहीं, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और अगर इसको आपने पढ़ लिया निश्चित तौर पर आप मान करके चलो कि इतिहास का एक प्रकार से बहुत जानकारी आपने ग्रहण कर ली, खास करके दक्षिण भारत के संदर्भ में। ठीक है, तो चलिए हम चर्चा करते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में, जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। ठीक है, इसका पीडीएफ आपको बता दूं कि इसका पीडीएफ जो है हमारे जो है एप्लीकेशन पर SHUKLA STUDY POINT पर आपको मिल जाएगा, तो आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। इसका पीडीएफ मैं उस, उस पर जल्द ही सेंड कर दूंगा। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न आपका आ चुका है, जो है मर्मगांव बंदरगाह, या एक प्रकार से जिसको आप बोलते हैं मार जो है मार्मो गोवा भी मिलता है कहीं कहीं पर, कहीं कहीं पर, कहीं कहीं पर आपको जो लिखा हुआ है मर्मगावा, तो बताएं। ठीक है, तो या फिर मोरमू गोवा या जो भी आप बोल सके इसको, तो ऐसे आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो जो है एक प्रकार से मोरमू गोवा की बात की जाए या मुर्मू गोवा कहीं कहीं पर आपको लिखा मिलेगा। तो इस बंदरगाह एक प्रकार से यह बंदरगाह किस राज्य में अवस्थित है आपसे पूछा जा रहा है। In which state is Mormugao port located, यानी किस राज्य में स्थित है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो ये जो स्थित है भाई मार्मोगोवा, ये स्थित कहाँ पर है? ये स्थित है भैया कहाँ पर? गोवा राज्य में स्थित है। जैसा कि नाम में ही आपको गाँव लिख रहा है, यानी कि गोवा लिख रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे जी ओ जी ए ओ गोवा। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? गोवा में एक प्रकार से बहुत ही फेमस बंदरगाह है, यहाँ से व्यापार वगैरह हुआ करता है दक्षिण भारत से, और ख़ास करके जो अफ्रीकन कंट्रीज या यूरोपीय कंट्रीज रही, जब जलीय मार्ग से व्यापार होता था तो इसी मार्ग से होता था मुर्मू गोवा। और यहाँ पर एक प्रकार से कर्नाटक के बंदरगाह, मुंबई बंदरगाह, यहाँ सब आते रहते हैं और सबसे सस्ता पड़ता है एक प्रकार से जलीय मार्ग के द्वारा व्यापार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ चुका है, दक्षिण भारत की किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? Which river of South India is called Dakshin Ganga? बताने का प्रयास करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अच्छा, पेपर की खासियत यह है इस model Paper की कि इसमें अंग्रेजी और हिंदी दोनों में आपको दिखेगा। ठीक है, तो अंग्रेजी वाले भी हमारे छात्र छात्राएं इससे हेल्पफुल हो सकते हैं। ठीक है, तो दक्षिण भारत की किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है भाई बताएं। ऑप्शन ए दिया गोदावरी, बी दिया कृष्णा, सी दिया तुंगभद्रा और डी दिया कावेरी। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? बिल्कुल आप सभी के करेक्ट आंसर आ रहे हैं, Godavari is right answer. Godavari को क्या बोला जाता है? दक्षिण की गंगा बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण की गंगा, दक्षिण भारत की गंगा दूसरी नदी को बोला जाता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, दक्षिण भारत में बोली जाने वाली तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा की लिपि क्या है? The script of Tamil, Telugu, Kannada and Malayalam language spoken in South India is, यानी एक प्रकार से लिपि माने होता है लिखने की शैली, ठीक है, लिखने की कला। जैसे मैं बताऊं, ये देखिए, ये जो हिंदी में लिखा हुआ दक्षिण भारत, ये किस लिपि में लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है देवनागरी लिपि में, जो कि हिंदी की लिपि है, संस्कृत की लिपि है, ठीक है, हिंदी की लिपि खास करके है। और बात की जाए ये देवनागरी लिपि है, और ये बात की जाए अंग्रेजी में लिखा है, यहाँ पर देखिए दक्षिण भारत South India लिखा हुआ है, ये South India लिखा हुआ है, या दक्षिण भारत को ही मैं मान लेते हूँ, ये राम लिखा मैंने, इसी राम को मैंने लिखा किस तरीके से, आर ए एम, पढ़ा ये भी राम जाएगा, ये भी राम जाएगा, लेकिन ये लिखा है रोमन शैली में, रोमन लिपि में, और ये लिखा है देवनागरी लिपि में, ठीक है। तो इसी प्रकार से जो हमारी दक्षिण की भाषाएं हैं, जैसे तमिल हो गई, तेलुगु हो गई, कन्नड़ है, मलयालम है, ये किस लिपि में लिखी गई हैं? बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए। तो ये जो लिपि है वो एक प्रकार से किस लिपि में लिखी गई है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे भाई। तो द्रविड़ में बोली जाने वाली जो तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा की लिपि है, ये कौन सी लिपि में लिखी जाती थी? तो प्रश्न यह आपसे पूछा गया, तो देवनागरी में या ब्राह्मी में या द्रविड़ में या प्राकृत में। तो एक प्रकार से ब्राह्मी से ही एक प्रकार से इन लिपियों का विकास हुआ है, जैसे कन्नड़, तेलुगु, तमिल में जो लिपि का प्रयोग होता है ब्राह्मी से ही एक प्रकार से इनका विकास हुआ। तो ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, दक्षिण भारत के इतिहास पर क्रमबद्ध रूप से प्रकाश डालने वाला प्रथम साहित्य है। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, बताइएगा सभी लोग। द्रविड़ भारत के, यानी जो दक्षिण भारत है, दक्षिण भारत के इतिहास पर क्रमबद्ध रूप से प्रकाश डालने वाला प्रथम साहित्य, the first literature of systematically throw light on the history of South India is, बताएं, गदा युद्ध, शांति पुराण, विक्रमार्जुन विजय या संगम साहित्य। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा संगम साहित्य। संगम साहित्य जो है एक प्रकार से इससे दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में बहुत अधिक मात्रा में जानकारी प्राप्त होती है और चर्चा करेंगे हम इस बात पर दक्ष संगम साहित्य के बारे में। संगम साहित्य आप देखिएगा, दक्षिण भारत के अगर इतिहास के बारे में आपको जानना है तो संगम साहित्य को आपको जानना ही पड़ेगा। आप ये एकदम से जो है आपको पढ़ना ही पड़ेगा संगम साहित्य के बारे में, क्योंकि साहित्यिक स्रोत में संगम साहित्य नंबर एक का साहित्य माना जाता है दक्षिण भारत के इतिहास को जानने में। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, विक्रमांक देवचरित नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? The author of the book named Vikramanka Devacharita is, बताने का प्रयास करें। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, एग्जाम में आपके ये प्रश्न आ सकता है एकदम से यही प्रश्न। तो विक्रमांक देवचरित जो रचना है इसके लेखक कौन है भाई? इसके लेखक है बिल्हड़, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्हड़ इज राइट आंसर। और कल्हड़ की रचना कौन सी है? कल्हड़ की रचना है राज तरंगड़ी। तो राज तरंगड़ी जो है वो कल्हड़ की रचना है। और बिल्हड़ की रचना की बात की तो कौन सी रचना है बिल्हड़ की?
विक्रमांक देवचरित। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, किस नदी को पल्लव प्रिया या पल्लवों की बल्लभा कहा जाता था? Which river is called Pallava Priya और पल्लव जो है बताए वल्लभा, पल्लव प्रिया और वल्लभा ऑफ पल्लवाज। किस नदी को पल्लव प्रिया या पल्लवों की वल्लभा कहा जाता था? बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, फटाफट से इसका बताने का प्रयास करें। गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा या कावेरी नदी। तो उस नदी का क्या नाम है भाई? उस नदी का नाम है Kaveri. Is right answer option number D. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, मेगस्थनीज नामक यूनानी राजदूत जो यूनान से आया था, मेगस्थनीज जिसकी पुस्तक है इंडिका, बड़ी फेमस पुस्तक है, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है, तो मेगस्थनीज है। तो मेगस्थनीज नामक जो यूनानी राजदूत आया था वो किस मौर्य शासक के दरबार में आया था? That is most important question questions बताएं। The Greek ambassador named Megasthenes came to the court of which Maurya rules? बताएं, अशोका के समय पे या बिंदुसार या चंद्रगुप्त मौर्य या दशरथ? फटाफट से आप बताने का प्रयास करें, करेक्ट आंसर क्या होगा। मेगस्थनीज जो आया था वो किसके शासनकाल में आया था? वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आया था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, पांड्य वंश के विषय में तेरहवीं शताब्दी में किस यूरोपीय लेखक ने लिखा है? Which European writer wrote about the Pandya dynasty in the thirteenth century? बताने का प्रयास करें, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। पांड्य वंश के विषय में तेरहवीं शताब्दी में खास करके किस यूरोपीय लेखक ने लिखा है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? किसने लिखा है भाई? यूरोपीय लेखक का उसका नाम क्या है? बिल्कुल Marco Polo is right answer, option number इसका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न आपका आ चुका है, चोल काल के ग्राम शासन का ज्ञान किस महत्वपूर्ण अभिलेख से प्राप्त होता है? From which important inscription is the knowledge of the village administration of the Chola period? बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। बिल्कुल बताएं किस जो है अभिलेख से होता है, तो बिल्कुल इसका होता है उत्तर मेरू मेनरूर जो अभिलेख है उससे होता है। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा। तो इस प्रकार से आपने शुरुआती चैप्टर यानी प्रथम चैप्टर से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानने का प्रयास किया, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। तो चैप्टर नंबर वन यानी कि अध्ययन के स्रोत से बनने वाले प्रश्न, जो कि दक्षिण भारत के इतिहास के जानने के स्रोत हैं, सौ ईस्वी से लेकर के खास करके आप देखेंगे कि तेरह सौ ईस्वी तक के इतिहास के बारे में, तो यहाँ से स्रोतों से जो बनने वाले प्रश्न जो थे मैंने आपको बता दिया। ठीक है, अच्छा ये बताओ कि बंगाल की खाड़ी को प्राचीन ग्रंथों में क्या कहा गया है? बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है। तो बंगाल की खाड़ी को प्राचीन ग्रंथों में महोदधि के नाम से इसको जाना जाता था, ये भी प्रश्न आपका बना हुआ है। इसके अलावा ये भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है कि दक्षिणापथ शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो किस ग्रंथ में मिलता है भाई? तो वो दक्षिणापथ का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है सुत्त निपात में। कहाँ पर मिलता है? सुत्त निपात में। ओके, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से ये प्रश्न आपके चैप्टर नंबर वन से बनने वाले थे, जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया।
अब हम चर्चा करते हैं चैप्टर नंबर टू के बारे में और जानते हैं यहाँ से कैसे कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। आइए जान लेते हैं, ठीक है। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न, संगम का अर्थ क्या होता है? संगम मीन्स, दूसरा चैप्टर जो आपका है उसका क्या नाम है भाई? दूसरे चैप्टर का आपके नाम है संगम साहित्य या संगम युग। उसमें राजनीतिक संरचना कैसी थी, यानी political structure in Sangam literature, ठीक है। तो संगम साहित्य में आप देखते हैं दक्षिण भारतीय इतिहास का क्रमबद्ध तरीके से और सुव्यवस्थित तरीके से जो चीज़ें हैं, जानकारी है, वो सबसे पहले हमको संगम साहित्य से ही प्राप्त होती है। और संगम साहित्य की रचना जो मानी जाती है वो लगभग आप देखिएगा सौ ईस्वी से लेकर के दो सौ पचास ईस्वी के बीच में हुई मानी जाती है कि संगम साहित्य की रचना इस समय हुई थी। और इस अवधि को ही हम संगम युग के नाम से जानते हैं। सौ ईस्वी से लेकर के दो सौ पचास ईस्वी तक के एक प्रकार से समय काल को हम संगम युग कहते हैं। और इसके पहले कोई भी महत्वपूर्ण ऐतिहासिक ग्रंथ नहीं प्राप्त होता है जो कि दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में हमको अच्छी जानकारी दे सके। संगम का सीधा सा अर्थ क्या होता है भाई? संगम का अर्थ होता है क्या? संगम का अर्थ सीधा होता है परिषद या गोष्ठी। क्या मतलब होता है परिषद या गोष्ठी? ऑप्शन नंबर बी में दिया है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, और संगम साहित्य की बात की तो तमिल विद्वानों और कवियों का सम्मेलन था जो कि दक्षिण भारत में पांड्य राजाओं के संरक्षण में आयोजित किया गया था संगम। और संगम आयोजनों की संख्या तीन बताई जाती है इतिहास ग्रंथों में। और सर्वप्रथम संगम शब्द का प्रयोग जो हुआ था वो खास करके नयनार संत थे, उनका नाम था तिरुनाम्बुक कारसु, या फिर उनको एक प्रकार मतलब अप्पार शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं तो अप्पार महोदय ने किया था, ठीक है, नयनार संत थे तो अप्पार महोदय ने किया था सबसे पहले संगम शब्द का प्रयोग। और ख़ास करके सबसे पहले तीनों संगमों का उल्लेख जो मिलता है वो अग्गपोरुल नामक विद्वान है, उन्होंने आठवीं शताब्दी में उनका एक भाष्य प्रकाशित हुआ। उसी भाष्य में जो है आठवीं शताब्दी का दशक मतलब आठवीं शताब्दी का समय है, अग्गपोरुल नाम के एक विद्वान हैं, उनकी जो भाष्य है यानी उन्होंने जो टीका मतलब अपनी रचना लिखी, उसी रचना में, ठीक है, अपने रचना में उन्होंने तीनों संगम साहित्य का जो एक प्रकार जो तीनों संगम हुए थे उनके बारे में जानकारी बताई है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और संगम काल में आप देखते हैं समस्त बारे में जानकारी मिल जाती है। प्रथम संगम, द्वितीय संगम और तृतीय संगम, तीन संगम हुए थे, ठीक है। और प्रथम संगम का जो आयोजन हुआ था वो खास करके पांड्यों की राजधानी थी उस समय मदुरा यानी कि मदुरई, उसमें हुआ था, ठीक है। और मथुरा जो है एक प्रकार से अब समुद्र में विलीन हो गया ऐसा माना जाता है। और इस प्रथम संगम संगम जो हुआ था इसके अध्यक्ष कौन थे? तो अगस्त ऋषि थे, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और अगस्त ऋषि को दक्षिण भारत में आर्य सभ्यता का प्रचारक भी माना जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। प्रथम संगम की ओर मैं इंपॉर्टेंट बातें आपको बता दूं। प्रथम संगम में लगभग और लगभग पाँच सौ उनचास सदस्य इकट्ठा हुए थे और खास करके इस आयोजन में लगभग चौवालीस सौ निन्यानवे विद्वानों कवियों ने अपनी रचनाएं जो थी वो संगम साहित्य के लिए प्रस्तुत करी थी, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और प्रथम संगम को पांड्य वंश के लगभग नवासी राजा थे, उन लोगों ने संरक्षण दिया था, ये बात आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद में द्वितीय संगम जो आता है, सेकंड संगम, उसकी बात की जाए तो सेकंड संगम का जो आयोजन हुआ था वो पांड्य शासकों के अन्य नगर जो था एक प्रकार से, पहला तो मदुरई में हुआ था और ये जो हुआ था द्वितीय संगम ये कपाटपुरम में हुआ था, अलबाई में, ठीक है, आयोजित हुआ था। और इसके अध्यक्ष भी कौन थे? ऋषि अगस्त्य ही थे, ध्यान रखिएगा। और द्वितीय संगम का संस्थापक भी खास करके अगस्त्य ऋषि को ही माना जाता है। और संत परंपरा में इसमें लगभग उनचास सदस्य भी सम्मिलित हो गए थे संत परंपरा से। और इसमें लगभग उनसठ पांड्य शासकों ने संरक्षण प्राप्त किया था। सैंतीस सौ कवियों ने अपनी रचनाएं प्रस्तुत करी थी प्रकाशन होने की अनुमति एक प्रकार से प्राप्त करने के लिए। सैंतीस सौ वर्षों तक संगम चलता रहा द्वितीय संगम। प्रथम संगम कितने वर्षों तक चला था? तो प्रथम संगम जो चला था चौवालीस वर्षों तक चला था, ये बात ध्यान रखिएगा। द्वितीय संगम कितने समय तक चला था? सैंतीस साल तक चला था, यानी प्रथम संगम थोड़ा ज़्यादा चला था। इसके बाद में आता है आपका तृतीय संगम। तृतीय संगम की बात किए तो इसका आयोजन पांड्य शासकों के द्वारा ही करवाया गया था और उस समय राजधानी फिर मदुरा थी, यानी मथुरा थी बोल सकते हो, ठीक है, मदुरई, उसी में आयोजित हुआ था। और ख़ास करके इसमें लगभग उनचास राज्यों ने भाग लिया था तृतीय संगम में और चार सौ उनचास कवियों और विद्वानों के द्वारा अपनी रचनाएं इसमें प्रस्तुत की गई थी प्रकाशन की अनुमति के लिए। और उनचास पांड्य शासकों के द्वारा संरक्षण भी प्राप्त था। लगभग जो तृतीय संगम चला है वो 1850 वर्षों तक चला है, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, तृतीय संगम के जो अध्यक्ष थे वो भी चेंज हो गए थे, उनका नाम था नक्कीरर। नक्कीरर महोदय जो थे वो तृतीय संगम के क्या थे? अध्यक्ष थे। तो इस संगम साहित्य के बारे में कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, प्रथम और दूसरे एक प्रकार से जो ग्रंथ है वहाँ से तो प्रथम और द्वितीय संगम से उतना ज़्यादा ग्रंथ प्राप्त नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए जो तृतीय संगम है यहाँ से बहुत ज़्यादा ग्रंथ भी प्राप्त होते हैं जिनके बारे में जानकारी आपको रखनी चाहिए, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो मैं प्रश्नों की ओर आगे बढ़ता हूँ और जब दीर्घ उत्तरीय टाइप के प्रश्नों को मैं चर्चा करूँगा तो उसमें आपको विस्तार से हर एक चीज़ों के बारे में बताता हुआ आगे बढ़ूंगा। पहला प्रश्न आपका क्या होगा, संगम का अर्थ क्या होता है? तो संगम का अर्थ क्या होता है भाई? संगम का अर्थ होता है परिषद या गोष्ठी। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि काउंसिल और कॉन्फ्रेंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखेंगे, दूसरा नंबर प्रश्न है, दक्षिण भारत का क्रमबद्ध इतिहास सबसे पहले या सर्वप्रथम किस साहित्य में मिलता है? In which literature is the systematic systematic history of South India first found? बताएं, दक्षिण भारत का क्रमबद्ध इतिहास सर्वप्रथम किस साहित्य में मिलता है? मैंने आपको बताया था किस में मिलता है भाई, तो ये मिलता है संगम साहित्य में। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, C option is right answer. बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुल कितने संगम आयोजित हुए थे? How many Sangam were held in total? तो कितने संगम हुए थे भाई? तीन संगम हुए थे। तीनों संगम के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया है, तो ऑप्शन नंबर इसका लग जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चौथा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। चौथा नंबर प्रश्न है कि संगम आयोजन के संरक्षक शासक थे कौन? The The patron ruler of the Sangam event was Chola, Chera, Pandya या फिर सालंकायन। तो मैंने आपको बताया था कि पांड्य जो थे वो एक प्रकार से क्या थे, संरक्षण देते थे और पांड्य शासकों के द्वारा ही ये आयोजन होता था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्रथम संगम का आयोजन कहाँ पर हुआ था? Where was the first Sangam organised, बताएं। श्रीरंगम में हुआ था या फिर उरैयूर में हुआ था या फिर कावेरी पट्टनम में हुआ था या मदुरा में हुआ था? तो Madurai is right answer, Madurai या मदुरा। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा पांचवे का। मैंने इसलिए पहले ही आपको बता दिया है ताकि आपको प्रश्न करने में कोई दिक्कत ना हो। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, मतलब पूछा जा सकता है एग्जाम में कि प्रथम संगम के अध्यक्ष कौन थे? The president of the first Sangam was, मैंने आपको बताया था कौन थे भाई, अगस्त ऋषि थे। ऑप्शन नंबर डी में दिए हैं, करेक्ट आंसर हो जाएंगे, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी लोग लगा रहे हो, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से आप लोग पढ़ रहे हो, इसी प्रकार से पढ़ेंगे, टॉप आप ही करोगे, ठीक है। सारे प्रश्नों को मैं पूरा का पूरा चैप्टर आज आपको समझा दूंगा, जितने चैप्टर आपके हैं, और एक भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं आपके एग्जाम में। प्रबल दावेदारी के साथ मैं बोल रहा हूँ। इस वीडियो को जिसने दो से तीन बार देख लिया, जिस भाई बंधु ने, हमारे बहनों ने, उनका एक भी प्रश्न एग्जाम में छूटने वाला है नहीं, ये मैं खुले मंच पर बोल रहा हूँ, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, अगला प्रश्न आप देखिएगा, BA 2nd year 4th semester में यही प्रश्न आपके आने वाले हैं। अगला प्रश्न है, प्रथम संगम का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ था, the most important text of the first Sangam was, बताएं प्रथम संगम का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन सा था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, मैंने अभी आपको नहीं बताया, लेकिन इसमें आप इसको जान जाएंगे, तो इसीलिए मैंने सोचा कि इसमें आप चर्चा कर लेंगे इसको। तो इसका जो प्रमुख ग्रंथ है वो क्या है? अक्कटियम, ठीक है। अक्कटियम जो ग्रंथ है ये प्रथम संगम का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है। और द्वितीय संगम का आयोजन कहाँ पर हुआ था? आठवां प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Where was the second Sangam held, बताएं कहाँ पर हुआ था? तो मैंने आपको बताया था ये भी कहाँ पर हुआ था, ये कहाँ पर हुआ था भाई, ये कहाँ पर हुआ था, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, ये कहाँ पर हुआ था, सभी लोग बताने का प्रयास करें। मैंने आपको क्या बताया था भाई, ये कहाँ पर हुआ था? द्वितीय संगम जो हुआ था, द्वितीय संगम कहाँ पर हुआ था आप सभी को पता, बिल्कुल अलवाई ऑप्शन में नहीं दिया है तो बिल्कुल कपाटपुरम, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका Kapatapuram is right answer, B option इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, द्वितीय संगम का एकमात्र अवशिष्ट ग्रंथ कौन सा है? The only, uh, surviving text of the second Sangam is, बताएं। तो सेकंड संगम का जो सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ या एक ही ग्रंथ ही प्राप्त हुआ है इन सभी से, प्रथम द्वितीय से, तो उसका जो है वो है कौन सा? तोलकापियम। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रथम और द्वितीय संगम के एक एक ग्रंथ का नाम आप ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, तोलकापियम के रचयिता कौन थे? तोलकापियम के रचयिता जो थे इनका क्या नाम था भाई, बताएं सभी लोग। तो इसके रचयिता जो थे उनका नाम था तोलकापियर। तोलकापियर कर दीजिएगा, यहाँ पर यम जो लिखा हुआ है यहाँ पर आर कर दीजिएगा, मतलब रा कर दीजिएगा बस। तोलकाप जो है तोलकापियम रचना है और तोलकापियर महोदय ने इसको लिखा था।
ये बात ध्यान रखिएगा। आपसे अभी पूछ सकता है कि तृतीय संगम का आयोजन कहाँ पर हुआ था, तो आप फिर बताओगे कहाँ पर हुआ था, मदुरई में हुआ था, यानी कि मदुरा में, ठीक है। और आपसे ये भी पूछ सकता है किस संगम का संपूर्ण साहित्य उपलब्ध है, तो तृतीय संगम का ही संपूर्ण साहित्य उपलब्ध हो जाता है, क्योंकि ये बाद में आकर के हुआ है तो ये एक प्रकार से सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाता है। और तृतीय संगम के अध्यक्ष कौन थे, तो आप पी आर महोदय तृतीय संगम के अध्यक्ष थे, और बाकी संगम के अध्यक्ष कौन थे, ऋषि अगस्त्य ऋषि थे, ठीक है, दो संगम, ठीक है। अच्छा, कुराल नामक ग्रंथ के लेखक कौन थे? कुराल एक ग्रंथ है, बड़ा फेमस ग्रंथ है, संगम साहित्य का ही ग्रंथ है। तो कुराल जो है ये किस, अ, जो है, अ, लेखक का है? तो कुराल जो रचना है, खास करके ग्रंथ है, इसको लिखा है त्रिवल्लूर महोदय ने। किसने लिखा है? त्रिवल्लूर महोदय, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और संगम साहित्य का सर्वाधिक प्रसिद्ध महाकाव्य कौन सा है, ये भी प्रश्न आपसे बन सकता है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रसिद्ध महाकाव्य संगम साहित्य में लिखा गया उसका नाम है, अ, सिल पा, सिलप्पादिकारम, ठीक है। सिलप्पादिकारम जो ग्रंथ है ये संगम काल का सबसे महत्वपूर्ण या सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ माना जाता है। तो ये तमाम प्रकार के प्रश्न मैं आपको, अ, वैसे बता देता कि ये प्रश्न आपके इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आपके बन सकते हैं परीक्षा में, इसीलिए मैंने अपनी तरफ से इन प्रश्नों को आपको दिखाने का प्रयास किया। अब ये हो गया आपका चैप्टर नंबर 2 समाप्त। अब चैप्टर नंबर 3 में हमको क्या पढ़ना है? चैप्टर नंबर 3 जो है आपके उसमें सिलेबस में, उसमें आपको क्या पढ़ना पड़ता है भाई? उसमें आपको पढ़ना पड़ता है पल्लव वंश के बारे में। तो पल्लव वंश के बारे में जानेंगे कि पल्लव वंश से कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। पल्लव वंश की बात की है तो दक्षिण भारत में खास करके आंध्र सातवाहन वंश के बाद में पल्लव राजवंश ने अपना विशिष्ट स्थान जो है बनाया। सातवाहन साम्राज्य के दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी भागों पर अधिकार करके, अ, जो है खास करके तोंड मंडलम, अ, जो था उसको अपना केंद्र बना लिया, अ, प-, पल्लवों ने, और इसको अपना केंद्र बना करके अपना साम्राज्य विस्तार करना प्रारंभ किया और कांचीपुर को अपनी राजधानी बनाई, अ, पल्लवों ने। और यह खास करके तोंड मंडलम के शासक के रूप में ही अधिक विख्यात हुआ, हुए हैं पल्लव लोग। और पल्लव राजवंश का जो काल साम्राज्य का निर्माण जो हुआ है वो साथ ही खास करके काल साम्राज्य तो बढ़ा ही इनका पल्लवों का, इसके साथ ही साथ कला और साहित्य के संरक्षण का काल भी पल्लव राजवंश को माना जाता है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। क्लियर। अच्छा, पल्लव वंश के इतिहास के बारे में जो साहित्यिक साक्ष्य है उसमें संस्कृत और तमिल के जो ग्रंथ हैं वो खास करके, अ, प्राप्त होते हैं, जिसके माध्यम से पल्लवों के बारे में जानकारी मिलती है। और सबसे पहले महाकवि दंडी, आपको पता होगा, उनकी रचना है अवंती सुंदरी की कथा, तो उसमें महत्वपूर्ण जानकारी पल्लव राजवंश के बारे में मिलती है। और पल्लव के प्रारंभिक जो शासक हैं सिंह विष्णु और सिंह विष्णु के समकालीन जो स-, अ, शासक हैं उनके काल की राजनीतिक और सांस्कृतिक घटनाओं का वर्णन महाकवि दंडी की जो रचना है अवंती सुंदरी कथा उसमें आपको मिल जाएगा। और इसके बाद में आप देखते हैं मत्त विलास प्रहसन नामक एक ग्रंथ आया, उसमें आपको जानकारी मिलती है। और इसकी रचना करी थी मत्त विलास प्रहसन की रचना सिंह विष्णु के पुत्र थे महेंद्र वर्मा प्रथम, उन्होंने करी थी 7वीं शताब्दी में, ये बात ध्यान रखिएगा। और यह ग्रंथ खास करके कापालिक और बौद्ध भिक्षुओं पर व्यंग के साथ, अ, खास करके जो पुलिस और न्याय विभाग उस समय का था उसमें जो भ्रष्टाचार व्याप्त था उसके बारे में लिखी गई रचना है मत विलास प्रहसन, एक व्यंग टाइप की रचना है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ओके, और इसके अलावा आप देखते हैं कि नंदी कलम्बकम एक रचना है जो कि तमिल काव्य है, तमिल में लिखा गया रचना है और पल्लव नरेश नंदी बर्मन तृतीय के जीवन और उपलब्धियों के बारे में इसमें जानकारी मिलती है। तो ये तमाम प्रकार के इतिहास मतलब तमाम प्रकार के ग्रंथ मिलते हैं जिनके माध्यम से जानकारी मिलती है। हम भी जो है विस्तार से इन चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। पल्लवों की जाति के संदर्भ में भी एक प्रकार से बहुत ज़्यादा मतभेद रहा है। पल्लवों को कदम्ब शासक शांति वर्मा के तालकुंड अभिलेख में क्षत्रिय बताया गया है और इस आधार पर पल्लवों शासक जो है उनके नाम के अंत में प्रयुक्त शब्द जो वर्मा शब्द है उससे भी विद्वान उन्हें क्षत्रिय जाति से संबंधित करते हैं। और खास करके अगर बात की जाए वर्मा शब्द के आधार पर ही उनको क्षत्रिय कह देना यह उचित नहीं जान पड़ता, क्योंकि गुप्त शासकों के नाम के अंत में गुप्त है तो परंतु वे वैश्य नहीं हैं। जो गुप्त शासक हैं वो ब्राह्मण थे, यानी जितने भी आप देख समुद्रगुप्त वगैरह जितने भी गुप्त शासक आपको मिलेंगे, समुद्रगुप्त से लेकर के जितने भी गुप्त आपको दिखाई पड़ेंगे, तो एक प्रकार से वो सब कैसे है, वो सब वैश्य नहीं है। गुप्त लास्ट में भले लगाओ तो गुप्त से गुप्ता जी नहीं है, वो वो ब्राह्मण शासक थे जो गुप्त वंश के थे। तो ऐसा कह देना कि भाई उसमें वर्मा लगा है इसीलिए हम उसको बोल देंगे कि भाई क्षत्रिय है, तो उचित नहीं है ये, ठीक है। फ्लीट महोदय एक अच्छे विद्वान हैं, इतिहासकार हैं, वो कहते हैं कि पल्लव ने अपने को सूर्य और चंद्र से नहीं मतलब कभी जोड़ा ही नहीं, और इसलिए उत्तर भारत के ब्राह्मण थे जिन्होंने कदम्बों से वैवाहिक संबंध स्थापित करके एक नए राजवंश की स्थापना करी थी। पल्लव शासक दंती बर्मन ने कदम्ब राजकुमारी पृथ्वीपति की पुत्री थी, उनका नाम था अग्गल निमट्टी, उनसे विवाह किया था दंती बर्मन ने, और कदम्ब मानव्य गोत्रीय ब्राह्मण थे, ऐसा स्वीकार किया गया अधिकतर विद्वानों के द्वारा, खास करके जिसका नाम मैंने लिया था फ्लीट महोदय का, उन्होंने बताया। और विवाह अनुलोम विवाह था ये, मतलब कि अनुलोम विवाह का मतलब होता है कि ऐसा विवाह जो कि अपने से निम्न जाति की कन्या में किया जाता है तो वो अनुलोम विवाह माना, मतलब कन्या की जाति कोई मैटर नहीं करती अनुलोम विवाह में, यानी कि कोई उच्च वर्ण का लड़का है और निम्न वर्ण की लड़की है तो शादी हो जाएगी, लेकिन कोई उच्च वर्ण की लड़की है और निम्न वर्ण का लड़का है तो ये शादी प्रतिलोम विवाह कहलाएगी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो एक प्रकार से पल्लवों को हम किस जाति का मान सकते हैं, ब्राह्मण जाति का मान सकते हैं, ये बात आप ध्यान रखिएगा, ओके। और पल्लव के प्रारंभिक शासकों में बात की जाए तो खास करके पल्लव शासकों के अभिलेख दो वर्गों में बटे, प्राकृत भाषा के अभिलेख हैं और एक है संस्कृत भाषा के अभिलेख, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो जो प्राकृत भाषा के हैं वो 250 ईस्वी से लेकर के 350 ईस्वी के बीच के इतिहास के बारे में जानकारी देते हैं, जबकि जो संस्कृत के अभिलेख प्राप्त हुए हैं पल्लवों से वो जो जानकारी देते हैं वो 350 ईस्वी से लेकर के 700 ईस्वी के बीच में जानकारी प्राप्त करते हैं। क्योंकि संस्कृत भाषा सबसे पुरानी भाषा है तो एक प्रकार से वो पहले की जानकारी देगी और उसके बाद की जानकारी प्राकृत भाषा से प्राप्त हुई। क्लियर, ये बात ध्यान रखिएगा। इसमें नाम आता है खास करके जो है शिवस्कंद वर्मा का, ठीक है।
शिवस्कंद वर्मा, उसके बाद में विष्णु गोप महोदय, तो ये सब शासक आते रहते हैं। महेंद्र वर्मन प्रथम हो गए, कई प्रकार के नरसिंह वर्मा प्रथम है और परमेश्वर वर्मा प्रथम है, महेंद्र वर्मा द्वितीय हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी आप देखते हैं नरसिंह वर्मा द्वितीय जिनको राज सिंह भी कहा जाता था, ये सब है। चर्चा करेंगे इन सभी के बारे में एक एक करके। हालांकि यहाँ पर मैं प्रश्नों को समझने का प्रयास करता हूँ कि कैसे कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं और उनके उत्तर को हम और आप कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिएगा। पहला प्रश्न है कि दक्षिण भारत में पल्लव शासकों का मूल निवास स्थल क्या था? The original abode of the Pallavas rules in South India was, बताने का प्रयास करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल Tondamandalam is right answer, option number इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, दूसरा नंबर प्रश्न है, पल्लव शासकों की राजधानी थी। The capital of the Pallava rules was, Pallava शासकों की राजधानी क्या थी भाई? कांची थी। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, परीक्षा की दृष्टि से रट लीजिएगा एकदम से। अगला क्वेश्चन आपसे बन सकता है, किस नदी को पल्लव प्रिया या पल्लव वल्लभा कहा गया है? Which river has been called Pallava Priya or Pallava Vallabha? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा Kaveri is right answer, D option इसका करेक्ट आंसर होगा। अभी इससे पहले इन प्रश्नों को मैंने चर्चा करा था। अगला क्वेश्चन है चौथा नंबर, पल्लव अभिलेखों में किस भाषा का प्रयोग मिलता है? Which language is found in the Pallava inscription? Tamil, Telugu, Prakrit, Sanskrit. तो प्राकृत संस्कृत राइट आंसर। शुरुआती जो भाषा है खास करके आप देखिएगा, शुरुआती जो एक प्रकार से उसमें है, उसमें मैंने आपको बताया था कि, अ, जो पल्लव हैं उनके बारे में जानकारी जो मिलती है खास करके वो जो प्राकृत भाषा के अभिलेख हैं वो, अ, ढाई सौ ईस्वी से लेकर के तीन सौ पचास ईस्वी के बीच की जो जानकारी मिलती है वो प्राकृत भाषा से मिलती है, और जो तीन सौ पचास ईस्वी से लेकर के सात सौ ईस्वी के बीच का जो इतिहास है संस्कृत भाषा में अभिलेख मिलते हैं पल्लवों के इतिहास के बारे में जानकारी देने के। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। संस्कृत पुरानी भाषा तो है, लेकिन संस्कृत में उस समय उतने ज़्यादा ऐतिहासिक ग्रंथ नहीं लिखे जा रहे थे, लेकिन प्राकृत में आप देखते हैं लिखे जा रहे थे, क्योंकि प्राकृत जो थी वो क्षेत्रीय भाषा रही होगी वहाँ की, इसलिए ठीक है। बाकी संस्कृत तो हर एक पूरे भारत की भाषा मानी जाती है। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, अ, प्रथम महान पल्लव शासक कौन था? The first great Pallava ruler was. फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा पांचवे का, बताइएगा भाई करेक्ट आंसर क्या होगा। महान पल्लव शासक कौन थे? तो महान पल्लव शासक जो थे वो सिंह विष्णु थे। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, छठा नंबर प्रश्न है, पल्लव वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक कौन था? The first powerful ruler of the Pallava dynasty was. बताएं पल्लव वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक कौन था? बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C Mahendra Varma प्रथम is right answer, C option correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, सातवां नंबर प्रश्न है, मत्त विलास प्रहसन नामक पुस्तक का लेखक कौन था? The author of the book Matta Vilas Prahasana was. फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इस प्रश्न का उत्तर मैंने आपको बता भी दिया था। तो मत्त विलास प्रहसन नामक जो पुस्तक लिखी है ये महेंद्र वर्मा प्रथम ने लिखी है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न है, पल्लव चालुक्य संघर्ष का प्रारंभिक मतलब प्रारंभ किस शासक के काल में हुआ था? During the period of which ruler did the Pallava Chalukya struggle begin, यानी कब स्टार्ट हुआ था पल्लव और चालुक्यों का संघर्ष? तो ये जो स्टार्ट हुआ था भाई, ये स्टार्ट हुआ था आपका महेंद्र वर्मा प्रथम के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पल्लव वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? The most powerful ruler of Pallava, Pallavan dynasty was, बताने का प्रयास करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नरसिंह वर्मा प्रथम। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपने तमाम प्रकार के प्रश्नों को जाना। अच्छा, अंतिम पल्लव नरेश कौन था भाई? सबसे लास्ट में जो था, तो अंतिम पल्लव नरेश जो था उसका नाम क्या है? उसका नाम है नंदी वर्मा प्रथम। ठीक है, नंदी वर्मा प्रथम, अंतिम पल्लव नरेश। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, पल्लव शासकों के बाद में दक्षिण भारत के किस राजवंश ने प्रभुत्व स्थापित किया था? तो पल्लव वंश के बाद में खास करके जो डायनेस्टी आती है वो चोल लोगों की डायनेस्टी एक प्रकार से ज़्यादा फेमस हुई है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो आगे बढ़ते हैं। तो इस प्रकार से आपने तीसरा चैप्टर आपका समाप्त होता है। तीसरे चैप्टर से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों पर मैंने चर्चा कर ली। अब अगला जो चैप्टर आपका आ चुका है ये चौथा चैप्टर से रिलेटेड है। चौथे चैप्टर का आपके क्या नाम है भाई? चौथे चैप्टर में आपको क्या पढ़ना होता है? राष्ट्रकूट वंश के बारे में, राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में। और बात की राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में, तो दक्षिण भारत के इतिहास और संस्कृति के विकास में राष्ट्रकूटों की भूमिका बहुत ही सराहनीय मानी जाती रही है। और शुरुआत में आप देखिएगा तो इस राजवंश के सदस्य प्राचीन भारत के अन्य राजवंशों की ही तरह आप देखेंगे सामंत के रूप में पहले शासन कर रहे थे, लेकिन बाद में क्या होता है, आठवीं शताब्दी ईस्वी के मध्यकाल में दंती दुर्ग ने स्थापना करी थी राष्ट्रकूट वंश की। ये बात ध्यान रखिए, किसने स्थापना करी थी? दंती दुर्ग ने खास करके राष्ट्रकूट वंश की स्थापना करी थी और दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश की भांति साम्राज्य बनने का जो गौरव है एक प्रकार से वो प्रदान किया राष्ट्रकूट वंश को। और इस वंश की कई शाखाएं भी आपको देखेंगे आगे चल करके राष्ट्रकूट वंश की, लेकिन दंती दुर्ग की शाखा जिसे खास करके मान्यखेट का राष्ट्रकूट वंश कहा जाता है वो एक प्रकार से मानी जाती है। और खास करके सर्वाधिक प्रसिद्धि भी जो खास करके मान्यखेट का राष्ट्रकूट वंश रहा है उसी को प्राप्त हुई है, जो कि वास्तविकता, वास्तविक वही है दंती दुर्ग के द्वारा स्थापित राष्ट्रकूट वंश। राष्ट्रकूट राजवंश के इतिहास और उसके शासकों के अभिलेखों, दानपत्र और समकालीन जो अन्य राजवंशों के अभिलेख हैं उनसे जो जानकारी प्राप्त होती है उससे इसके इतिहास के बारे में या राष्ट्रकूट वंश के बारे में जानकारी मिलती है।
और राष्ट्रकूट शासकों के प्रमुख अभिलेखों में खास करके दंती दुर्ग का एलोरा का अभिलेख प्राप्त होता है। इसके अलावा सामंतगढ़ का ताम्रपत्र अभिलेख प्राप्त होता है। गोविंद तृतीय का राधनपुर का अभिलेख है। बनी डिंडोरी और बड़ौदा का लेख प्राप्त होता है, जिससे हमको राष्ट्रकूट वंश के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अलावा अमोघ वर्ष प्रथम के द्वारा संजन ताम्रपत्र अभिलेख जो लिखवाया गया था वो मिलता है, उसमें भी राष्ट्रकूट वंश के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अलावा इंद्र तृतीय का जो कमलपुर अभिलेख है उससे भी जानकारी मिलती है। गोविंद चतुर्थ का काम्बे अभिलेख है उससे जानकारी मिलती है। और सांगली का अभिलेख है उससे जानकारी मिलती है। कृष्ण तृतीय के द्वारा कोल्हापुर अभिलेख लिखवाया गया, उसके द्वारा देवली और कर्नाटक के भी लेख एक प्रकार से कृष्ण तृतीय के द्वारा ही लिखवाए गए। तो उन सभी में राष्ट्रकूट वंश के बारे में जानकारी हमको मिलती है। कुल मिलाकर के राष्ट्रकूट काल में कन्नड़ और संस्कृत भाषा के साहित्य की उन्नति हुई और इन दोनों ही भाषाओं में ग्रंथों लिखे गए हैं राष्ट्रकूट वंश में, ठीक है, यानी संस्कृति का भी उदय हुआ है। और महत्वपूर्ण ग्रंथों में खास करके जिनसेन महोदय का आदि पुराण, महावीराचार्य का गणित सार संग्रह और अमोघ वर्ष का कविराज मार्ग, ये उल्लेखनीय ग्रंथ है जो कि राष्ट्रकूट वंश में लिखे गए और उसके बारे में जानकारी देते हैं। और खास करके राष्ट्रकूट शासकों के जीवन काल के अलावा उसके उनके जो तत्कालीन समाज है और जो संस्कृति है उसके बारे में भी जानकारी जिनसेन के आदि पुराण, महावीराचार्य के गणित सार संग्रह और अमोघ वर्ष के कविराज मार्ग से प्राप्त होती है। तो ये एक प्रकार से थोड़ी इन्फॉर्मेटिव जानकारी मैंने सोचा कि आपको राष्ट्रकूट वंश के बारे में दे दी ताकि आपको एक प्रकार से उसके बारे में जानकारी प्राप्त हो जाए, फिर उसके बारे में हम आगे बढ़ेंगे। ओके, बात ध्यान रखिएगा, समझ में आ रही चीज़ें। अच्छा, एक प्रकार से दंती दुर्ग के बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है? जो मान्यखेट वंश के राष्ट्रकूट एक प्रकार से वंश है, मान्यखेट के राष्ट्रकूट वंश का वास्तविक संस्थापक जो है दंती दुर्ग ही है। इंद्र प्रथम की पत्नी थी, उनका नाम था भवनागा। उन्हीं भवनागा और इंद्र प्रथम के संतान थे दंती दुर्ग और उन्होंने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना करी थी। और खास करके 742 ईस्वी का जो दशावतार गुहा लेख प्राप्त हुआ उससे जानकारी मिलती है। और सात सौ तिरपन से सात सौ चौवन ईस्वी में सम नगद अभिलेख मिला उससे भी जानकारी मिलती है, ये बात ध्यान रखिएगा। और ख़ास करके बहुत ही इंपॉर्टेंट वंश है रा, राष्ट्रकूट वंश। इससे बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं कि कैसे कैसे प्रश्न यहाँ से आपसे बन सकते हैं। चलिए मैं जानने का प्रयास करता हूँ प्रश्नों के बारे में। पहला प्रश्न आप देखेंगे, दूसरा नंबर प्रश्न है। पहला प्रश्न आप इसमें एक प्रकार से यहाँ पर नहीं, एक प्रकार से थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग हो गई है। हालांकि आप लिख सकते हैं कि भाई राष्ट्र, पहला प्रश्न आप लिख लीजिए, मैं बोल रहा हूँ। पहला प्रश्न आप लिख सकते हो कि राष्ट्रकूट वंश की सबसे प्रसिद्ध शाखा कौन सी थी? The most famous branch of the Rashtrakutas dynasty was. तो मैंने आपको बताया था कौन सी थी भाई, मान्यखेट, ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, दूसरा नंबर प्रश्न है, विद्वानों ने प्रारंभिक राष्ट्रकूट शासकों को कहा है, बताएं। Scholars Have called the early Rashtrakutas rulers, बताने का प्रयास करेंगे। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? विद्वानों ने प्रारंभिक राष्ट्रकूट शासकों को क्या कहा है? तो उन्होंने क्या कहा भाई? प्रशासनिक अधिकारी बोला है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तीसरा नंबर प्रश्न देखेंगे। संजन ताम्रपत्र अभिलेख किस राष्ट्रकूट शासक से संबंधित है? The Sanjan Tamrapatra inscription is related to which Rashtrakuta rulers, बताने का प्रयास करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A Amoghavarsha. Option number इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर संजन ताम्रपत्र जो अभिलेख है वो अमोघवर्ष से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, चौथा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कि आदि पुराण नामक ग्रंथ का लेखक कौन था, यानी the author of the book named Adi Purana was, बताने का प्रयास करेंगे। तो आदि पुराण नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? मैंने आपको बताया था कि किसने लिखा है भाई, तो बिल्कुल जिनसेन महोदय का है आदि पुराण ग्रंथ। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैंने तीन ग्रंथों के नाम बताए थे तो उन्हीं में से ये भी ग्रंथ बताया था आदि पुराण, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, पांचवा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है राष्ट्रकूट शासक अमोघवर्ष ने किस ग्रंथ की रचना की थी? Which book was composed by the Rashtrakutas ruler Amoghavarsha? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। राष्ट्रकूट शासक अमोघवर्ष ने किस ग्रंथ की रचना करी थी? तो उन्होंने किस ग्रंथ की रचना करी थी भाई? उन्होंने करी थी कविराज मार्ग की रचना करी थी। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी मैंने बताया भी था पहले, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, राष्ट्रकूटों की मातृभाषा क्या थी? The official language of the Rashtrakutas was, बताएं। तो इनकी जो ऑफिशियल भाषा थी, जो मातृभाषा थी इन लोगों की, वो कौन सी भाषा थी? कन्नड़ थी। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। कन्नड़ के अलावा और भी भाषा इसमें जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था वो रही है संस्कृत भी एक प्रकार से। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, सातवां नंबर प्रश्न है, राष्ट्रकूट वंश का प्रथम स्वतंत्र शासक कौन था? The first independent rural ruler of the Rashtrakuta Rashtrakutas dynasty was, बताएं। राष्ट्रकूट वंश का प्रथम स्वतंत्र शासक कौन था? बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में छपेगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा Dantidurga is right answer. Option number इसका एक करेक्ट आंसर होगा, स्वतंत्र प्रथम शासक ये था। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, आठवां नंबर प्रश्न है, राष्ट्रकूट प्रारंभ में किस राजवंश के अधीन थे? Under which dynasty were the Rashtrakutas initially, बताएं। यानी किस राष्ट्रकूट जो वंश आया उसके जो शासक थे शुरुआत में किस राजवंश के अधीन थे ये राष्ट्रकूट लोग? तो ये खास करके किस वंश के अधीन थे भाई? चालुक्यों के। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, नौवां नंबर प्रश्न है, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। Which Rashtrakuta ruler built the famous Kailash temple at Ellora? That is most important question in this video. बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है इस वीडियो का, बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। नौवें का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका कृष्ण प्रथम ने करवाया था, ऑप्शन नंबर डी होगा करेक्ट आंसर। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था, option number D correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आप देखें, दसवां नंबर प्रश्न है, धारावर्ष किस शासक की उपाधि थी? Dharavarsh was the title of which ruler? बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई? तो किसकी उपाधि थी? वो उपाधि थी ध्रुव की। धारावर्ष जो उपाधि थी किसकी थी? ध्रुव की थी। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। ग्यारहवां क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है त्रिपक्षीय संघर्ष में किस वंश ने भाग नहीं लिया था? यानी तीन लोगों ने भाग लिया था इनमें से, और एक ऐसा शासक मतलब एक प्रकार से वंश है जिसने शासक मतलब भाग नहीं लिया था त्रिपक्षीय संघर्ष में। Which dynasty did not participate in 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 the त्रिपिट, एक प्रकार से त्रिपक्षीय या त्रिपार्टिएट स्ट्रगल, बताएं। तो खास करके मैं अगर बताऊं इसमें तो तीन जो शासक रहे तीन वंश के, उसमें खास करके पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूटों का एक प्रकार से संघर्ष चला। चालुक्यों का इसमें एक प्रकार से भाग नहीं लिया चालुक्यों ने, तो ग्यारहवें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चालुक्य वंश के शासकों ने इसमें भाग नहीं लिया था। बारहवां क्वेश्चन आप देखेंगे, किस राष्ट्रकूट शासक ने सर्वप्रथम उत्तर भारतीय अभियान करके त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था? Which Rashtrakutas ruler the participated in the tree जो है tripartite struggle by campaigning campaigning in North India? बताएं किस राष्ट्रकूट शासक ने सबसे पहले उत्तर भारतीय अभियान करके त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था? तो उस शासक का क्या नाम है भाई? उस शासक का नाम है ध्रुवा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने तमाम प्रकार के प्रश्नों के बारे में जानना, ये बात ध्यान रखिएगा। एक प्रश्न यह भी आपसे पूछ सकता है कि भाई अंतिम राष्ट्रकूट शासक कौन था? तो अंतिम राष्ट्रकूट शासक कौन थे भाई, कौन था? तो अंतिम राष्ट्रकूट शासक की अगर बात की जाए तो कर्क द्वितीय जो था ये अंतिम राष्ट्रकूट शासक माना जाता है, ये बात ध्यान रखिए। अच्छा, राष्ट्रकूटों को, राष्ट्रकूटों को अंतिम रूप से किस वंश ने पराजित किया था? तो किसने पराजित किया था भाई राष्ट्रकूटों को? तो उस पराजित करने वाले जो है कल्याणी के जो चालुक्य वंश हैं उनके शासकों ने पराजित किया था, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर। अगला चैप्टर जो है आपका वो पांचवा चैप्टर है भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग जानने का प्रयास करें। पांचवें चैप्टर का आपके क्या नाम है भाई? पांचवें चैप्टर का आपके नाम है, क्या नाम है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो पांचवें चैप्टर का आपके नाम है वातापी के चालुक्य। क्या नाम है भाई? वातापी के चालुक्य। ओके, चले तो वातापी के चालुक्यों की बात की जाए तो दक्षिणापथ में खास करके छठी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर के और आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के मध्य तक, मतलब ईस्वी, ईसा पूर्व थोड़ा गलत निकल गया मेरे मुँह से, तो दक्षिणापथ में खास करके जो छठवीं शताब्दी रही है ईस्वी, छठी शताब्दी ईस्वी से लेकर के आठवीं शताब्दी इसी ईस्वी के बीच तक खास करके। अच्छा, शताब्दी का मतलब ये होता है, छठी शताब्दी का मतलब ये होता है कि 501 से लेकर के और आठवीं शताब्दी के मध्य मतलब होता है कि 750 ईस्वी तक, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। इस समय के जो ईस्वी का काल रहा है इसमें वातापी के चालुक्यों का दबदबा कायम रहा है, ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये मैं बताने का प्रयास कर रहा था आपको। तो छठवीं शताब्दी ईस्वी से लेकर के आठवीं शताब्दी के मध्य तक वातापी के चालुक्य वंश का आधिपत्य रहा और इस राजवंश का उत्कर्ष स्थल जो रहा है बादामी या बादामी को ही एक प्रकार से वातापी कहा जाता है। तो इसके कारण से आप देखते हैं इसको बादामी या वातापी के चालुक्य वंश के नाम से जाना जाता है। और इसी शाखा को बाद में चल कर के पश्चिमी चालुक्य भी कहा जाने लगा। और वर्तमान में कर्नाटक राज्य के बीजापुर में स्थित जो बादामी या वातापी नामक स्थान है वहाँ से इस वंश का उदय हुआ था, वातापी के चालुक्य वंश का। और छठी शताब्दी ईस्वी में खास करके इन्होंने संपूर्ण दक्षिणापथ को राजनीतिक एकता के सूत्र में बांध दिया था वातापी के चालुक्यों ने। और उत्तर में सम्राट हर्षवर्धन और दक्षिण में पल्लव शासकों के विरोधी होने के बाद भी खास करके वातापी के चालुक्यों ने लगभग दो शताब्दियों तक दक्षिण भारत में अपना आधिपत्य बनाए रखा। 501 ईस्वी से लेकर के 750 ईस्वी तक शासन, लगभग 250 वर्षों का शासन रहा वातापी के चालुक्यों का, ये बात आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं और वातापी के चालुक्य, चालुक्यों के बारे में खास करके तमाम सारे अभिलेख, अ, जो है मिलते हैं। और सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण अभिलेख है पुलकेशिन द्वितीय का जो ऐहोल अभिलेख है, उस अभिलेख में बहुत महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है वातापी के चालुक्यों के बारे में, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। इसके अलावा, अ, आप देखेंगे कि और भी और संस्कृत भाषा और खास करके दक्षिण भारतीय ब्राह्मी लिपि, अ, भी में भी रचना हुई है इस ऐहोल अभिलेख की, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और ख़ास करके, अ, पुलकेशिन द्वितीय ने ऐहोल अभिलेख की रचना करी थी और मतलब उनके पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि थे रवि कीर्ति, रवि कीर्ति ने इसकी रचना करी थी और पुलकेशिन द्वितीय की उपलब्धियों के बारे में इसमें बताया गया है और समकालीन भारत की दशा के बारे में भी ऐहोल अभिलेख में जानकारी मिलती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा बादामी के किले में शिलाखंड में के ऊपर तमाम सारे लेख मिले हैं और उसकी खोज 1941 में हुई थी और उसमें भी जानकारी मिलती है और भी तमाम प्रकार के एक प्रकार चालुक्यों के बारे में जानकारी मिलती है, चर्चा करेंगे इसके बारे में, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, बादामी के चालुक्य वंश का जो संस्थापक था पुलकेशिन प्रथम था, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं, प्रश्नों के पर थोड़ा सा फोकस करेंगे, बाकी हम चर्चा करते रहेंगे। चैप्टर वाइज वीडियो जल्द ही प्रोवाइड करवाऊंगा तो उसमें मैं हम एक एक चैप्टर के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। राजा महेंद्र प्रताप सिंह विश्वविद्यालय का पेपर आपका लगा हुआ है तो इसीलिए मैंने सोचा कि आपको objective model Paper दे दिया, आपके लगातार कमेंट्स आ रहे थे। और बाकी मैं चैप्टर वाइज वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा और लिखित model Paper दूंगा, महासंग्राम वीडियो आपको दूंगा, चिंता करने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है।
एक भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं, मैं आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दूंगा। एक प्रकार से बात ध्यान रखिएगा, मतलब model Paper के माध्यम से मैं एक ही वीडियो बनाता हूँ, संपूर्ण सिलेबस को उसमें बता देता हूँ। अगला प्रश्न आपका है, लेकिन मेरा वीडियो थोड़ा लंबा होता है, एक दो घंटे का होता है। मैं ऐसा नहीं कि पंद्रह सेकंड का वीडियो मतलब पंद्रह मिनट का वीडियो बना करके बस आपको व्यू के चक्कर में मैं करूं। मेरा मतलब व्यू का नहीं होता, मेरा मतलब होता है कि आपका एक प्रकार से लाभ हो और आप एक ही वीडियो के माध्यम से बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर जाएं, आपको भटकने की आवश्यकता ना पड़े। चले, प्रश्न आपका है, प्राचीन वातापी राज्य कहाँ स्थित था? Where was the ancient Vatapi kingdom located? बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। तो वातापी राज्य कहाँ पर स्थित था? बिल्कुल कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, दूसरा नंबर प्रश्न है, ऐहोल अभिलेख किस शासक की प्रशस्ति है? Aihole inscription is the, uh, prize of which ruler? बताएं तो किसकी है भाई? तो ये है पुलकेशिन द्वितीय की। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, ऐहोल अभिलेख के लेखक कौन है? The author of the Aihole inscription is, तो इसके लेखक कौन है? रवि कीर्ति हैं। Option number D correct answer हो जाएगा। रवि कीर्ति इसके लेखक हैं, एक प्रकार से जो होते नहीं लेखक राजा महाराजा के यहाँ रहते हैं, राजकवि रहे हैं उन, उनके, ठीक है, ए, ऐहोल प्रशस्ति के लेखक हैं और खास करके पुलकेशिन द्वितीय के बारे में जानकारी उसमें मिलती है। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, महाकूट अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो महाकूट अभिलेख जो है, अ, Mahakuta inscription is related to which ruler, तो किस शासक से संबंधित है भाई? महाकूट अभिलेख जो है वो किससे रिलेटेड है? तो रिलेटेड है आपका भाई मंगलेश से। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, पुलकेशिन द्वितीय का उल्लेख किस चीनी यात्री ने किया है? Which Chinese traveller has, uh, mentioned Pulakeshin द्वितीय। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, रट लीजिएगा एकदम से। तो किस चीनी यात्री ने पुलकेशिन द्वितीय का उल्लेख किया है भाई? तो उस चीनी यात्री का क्या नाम है? हैनसांग। ऑप्शन नंबर इसका, अ, जो है सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अ, छठा नंबर क्वेश्चन है, वातापी के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? The founder of the Chalukya dynasty of Vatapi was, बताएं। तो वातापी के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो कौन था? पुलकेशिन प्रथम जो था वातापी के चालुक्य वंश का संस्थापक माना जाता है। ऑप्शन नंबर इसका, अ, option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, सातवां नंबर प्रश्न है, वातापी का प्रथम निर्माता किस शासक को माना जाता है? Which ruler is called the first maker of Vatapi? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कीर्ति बर्मन प्रथम को माना जाता है वातापी का प्रथम निर्माता। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट प्रश्न इस, इस एक प्रकार चैप्टर का प्रश्न है कि वाता, बादामी में चालुक्य वंश का सर्वाधिक योग्य शासक कौन था? Who was the most capable ruler ruler of the Chalukya dynasty of Badami या वातापी, बताएं। तो बादामी के चालुक्य वंश का सर्वाधिक योग्य शासक जो था उसका क्या नाम है भाई? तो उसका नाम क्या है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। बिल्कुल पुलकेशिन द्वितीय जो रहा सबसे योग्य शासक और सबसे प्रभावशाली शासक रहा है चालुक्य वंश का, वातापी के चालुक्य वंश का। ऑप्शन नंबर इसका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये बात ध्यान रखिए। अच्छा, अंतिम शासक कौन रहा है बादामी के चालुक्य वंश का? तो अंतिम शासक जो रहा है उसका नाम है क्या? विनयादित्य, सॉरी विनयादित्य बोलो, कीर्तिवर्मन द्वितीय। कीर्तिवर्मन द्वितीय जो रहा है ये बादामी के चालुक्य वंश का अंतिम शासक रहा है, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अच्छा, वर्धन सम्राट जो थे हर्षवर्धन, उनको पराजित करने वाला चालुक्य वंश का शासक कौन था भाई? तो कौन था? बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक है वो। और सबसे जो मैंने आपको बताया था पुलकेशिन द्वितीय, वही पुलकेशिन द्वितीय ने ही पराजित किया था हर्षवर्धन को, जो कि उत्तर भारत के शासक थे। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, पल्लव चालुक्य संघर्ष का प्रारंभ किसने किया था? तो पल्लव चालुक्य संघर्ष का जो एक प्रकार से शुरुआत की थी वो किसने करी थी? पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा ही शुरू की गई थी, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, कांची कोंड की उपाधि किसने धारण करी थी? तो कांची कोंड की उपाधि भी मतलब किसने धारण करी थी? विक्रमादित्य द्वितीय ने धारण करी थी। कांची कोंड की उपाधि विक्रमादित्य द्वितीय ने धारण करी थी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं और अगले चैप्टर की ओर हम। तो एक प्रकार से ये वातापी के चालुक्यों से रिलेटेड प्रश्नों के बारे में हमने चर्चा करी। आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है आपका छठा नंबर चैप्टर है, उसमें आपको क्या पढ़ना है? उसमें आपको पढ़ना है बेंगी के चालुक्यों के बारे में। ठीक है, तो बेंगी का चालुक्य वंश जो रहा है, बेंगी का प्राचीन राज्य जो है खास करके जो आधुनिक आंध्र प्रदेश है, उसकी जो कृष्णा नदी और गोदावरी नदी के बीच का जो इलाका है उसके बीच में बेंगी का चालुक्य वंश का विकास होता है। और वर्तमान में बेंगी की पहचान गोदावरी जिले के, गोदावरी जिले में स्थित एक, एक प्रकार से अब उसको बदल दिया गया है, बेंगी को पेड बेंगी कहा जाता है इस समय। तो उसी स्थान से रिलेटेड है बेंगी के चालुक्य। और सातवीं शताब्दी ईस्वी में खास करके वातापी के प्रसिद्ध चालुक्य सम्राट थे पुलकेशिन द्वितीय। उन मतलब पुलकेशिन द्वितीय ने इसे जीत करके उनके छोटे भाई थे पुलकेशिन द्वितीय के, उनका नाम था विष्णुवर्धन, उनको यहाँ का राजा एक प्रकार से बना दिया। तो वो फिर बेंगू बेंगी के चालुक्य वहीं से एक प्रकार से उदय होते हैं। क्योंकि पुलकेशिन द्वितीय बहुत बड़ा सम्राट था, बहुत ज़्यादा युद्ध जीता था उसने, तो उसने एक प्रकार से जो एक प्रकार से जो एरिया जीता बेंगी का, उसको किसने उस किसको दे दिया? अपने छोटे भाई को दे दिया विष्णुवर्धन को। और विष्णुवर्धन को यहाँ का राजा नियुक्त कर दिया। और आगे चल करके विष्णुवर्धन ने यहाँ स्वतंत्र चालुक्य साम्राज्य की स्थापना करी, और जो कि आज हम बेंगी के चालुक्य के वंश के रूप में पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो आंध्र का पूर्वी चालुक्य वंश या बेंगी का चालुक्य वंश इसको हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये बेंगी चालुक्य वंश के बारे में कुछ बातें थी। विष्णुवर्धन खास करके ये एक प्रकार से योग्य और शक्तिशाली शासक था, जो कि भाई था पुलकेशिन द्वितीय का, और अपने भाई के प्रति निष्ठा भी व्यक्त करता रहता था ये, और उसके साथ अनेक युद्धों में भाग भी लिया था पुलकेशिन द्वितीय के साथ इसने। तो एक प्रकार से बहुत ज़बरदस्त शासन के रूप में रहा। उसके बाद में जयसिंह प्रथम आते हैं, विष्णुवर्धन द्वितीय आते हैं, मंगी युवराज हैं, जयसिंह द्वितीय आते हैं, फिर उसके बाद में कोकिल विक्रमादित्य आते हैं, विष्णुवर्धन तृतीय आते हैं, विजयादित्य प्रथम, विष्णुवर्धन चतुर्थ, तो ये सब आते रहते हैं। इस प्रकार से विजयादित्य द्वितीय आते हैं, विष्णुवर्धन पंचम, ठीक है। तो एक प्रकार से ये लोग आते हैं। भीम प्रथम भी एक प्रकार से इन्हीं के शासक हैं, यहीं के, तो और भी तमाम सारे शासक रहे हैं। आइए हम प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं और प्रश्नों के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं। अब प्रश्न आपका है पहला कि बेंगी के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? The founder of the Chalukya dynasty of Vengi was, बताएं बेंगी के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था भाई? तो इसका संस्थापक कौन था फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। संस्थापक थे विष्णुवर्धन, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्राचीन बेंगी राज्य कहाँ स्थित था? Where was the ancient Vengi kingdom located? बताएं तो प्राचीन जो खास करके बेंगी राज्य है वो आंध्र प्रदेश में स्थित था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, ये सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बात ध्यान रखिएगा और आपके परीक्षा में हूबहू प्रश्न आने वाले हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूट कृष्ण प्रथम का समकालीन बेंगी का शासक कौन था? Who was the ruler of Vengi a contemporary of Rashtrakuta Rashtrakuta Krishna प्रथम? बताएं राष्ट्रकूट कृष्ण प्रथम का समकालीन बेंगी शासक कौन था? तो कौन था भाई, कौन था? बिल्कुल विष्णुवर्धन चतुर्थ था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, चौथा नंबर प्रश्न है, बेंगी के चालुक्य राजवंश का महानतम शासक कौन था? Who was the greatest ruler of the Chalukya dynasty of Vengi? बताएं बेंगी के चालुक्य वंश का महानतम शासक कौन था? तो महानतम शासक कौन था भाई? विजयादित्य तृतीय जो था, ये सबसे महानतम शासक माना जाता है बेंगी के चालुक्य राजवंश का। Option number C correct answer हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अच्छा, किसी भी इतिहास में सबसे सरल तरीका ये होता है ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को करने का कि उस सबसे पहली बात उस वंश की स्थापना कब हुई, किस सन में हुई, इसको जान लेना, और उसकी स्थापना किसने करी, सबसे महानतम शासक कौन रहे हैं, कब से कब तक समय काल रहा उस वंश का, और उसमें एक प्रकार से अंतिम शासक कौन रहा है, बस इतना जान लीजिए। और उसकी जानकारी किस अभिलेख से प्राप्त होती है, बस आपका काम हो जाना है इतने में ही। ठीक है, आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, पांचवा नंबर प्रश्न देखेंगे, विजयादित्य तृतीय का शासन कितने वर्षों का था? How many years was the ruler of Vijayaditya तृतीय? बताएं। चौथे का तो मैंने आपको बता दिया था, विजयादित्य तृतीय जो है सबसे महत्वपूर्ण शासक, सबसे प्रतापी शासक रहे हैं बेंगी के चालुक्य का। लेकिन प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, विजयादित्य तृतीय जो रहे हैं उनका शासन कितने वर्षों में था, मतलब कितने वर्षों का था? तो कितने वर्षों का था भाई इनका शासन? तो लगभग और लगभग इनका शासन था चौवालीस साल तक शासन किया था इसने विजयादित्य तृतीय ने, क्योंकि प्रतापी शासक था। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, विजयादित्य का विख्यात सेनापति कौन था? The famous commander of Vijayaditya was. तो इसका फेमस जो एक प्रकार से सेनापति था उसका नाम था पंडरंग। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो भी। अगला क्वेश्चन है सातवां नंबर, विजयादित्य तृतीय का उत्तराधिकारी कौन था? Who was the, uh, successor of Vijayaditya तृतीय, बताने का प्रयास करेंगे। करेक्ट आंसर क्या होगा? यानी विजयादित्य तृतीय का उत्तराधिकारी, उनके बाद गद्दी पर कौन बैठने का उत्तराधिकारी था? तो भीम प्रथम था। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न है, विजयवाड़ा के मल्लेश्वर मंदिर का निर्माण किस शासक ने क-, किया था? तो हुई विच रूरल बिल्ट द, अ, जो है, अ, म-, अ, मल्लेश्वर टेम्पल ऑफ विजयवाड़ा, बताएँ विजयवाड़ा का जो मल्लेश्वर मंदिर है उसका निर्माण किस शासक ने किया था? तो उसका निर्माण किस शासक ने किया था भैया? भीम द्वितीय ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। नौवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। नौ नंबर प्रश्न क्या है आपका? किस शासक ने, अ, जो है गुणग की उपाधि धारण की थी? बताएँ। विच रूरल, अ, जो है assumed the title of Ganga, बताएँ किस शासक ने गुणग की उपाधि धारण करी थी? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो किसने करी थी बाबू, किसने करी थी, किस शासक ने करी थी? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। प्रश्न आपसे बड़ा अच्छा पूछा गया है कि किस शासक ने गुणग की उपाधि धारण करी थी? तो गुणग की उपाधि किसने धारण करी थी भाई? विजयादित्य तृतीय ने धारण करी थी। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, दसवां नंबर प्रश्न देखेंगे। विजयादित्य तृतीय की माता थी, the mother of Vijayaditya तृतीय वाज। विजयादित्य तृतीय जी की माता जी का क्या नाम था भाई? तो उनकी माता जी का क्या नाम था? बिल्कुल सील महादेवी नाम था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने तमाम सारे प्रश्नों को जानने का प्रयास किया। ओके, अच्छा ये भी आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि बेंगी राज्य पर अंतिम रूप से किस वंश ने अधिकार कर लिया, यानी बेंगी राज्य का जो समापन हुआ उस पर समापन के बाद में किस शासकों ने, किन शासकों ने, अ, जो है बेंगी के राज्य पर अधिकार कर लिया, बेंगी पर अधिकार कर लिया, बताएँ। चोल ने, आलूप ने, गंग ने या चेर ने? तो खास करके उस पर जो शासन किया था वो चोल वंश ने शासन कर लिया था, यानी चोल वंश के शासकों ने बेंगी राज्य पर आक्रमण करके उसको हथिया लिया था, अपने में मिला लिया था। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। बेंगी राजवंश का अंतिम शासक कौन था, यह भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है। तो बेंगी राजवंश का जो अंतिम शासक था वो कौन था भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो बेंगी राजवंश का जो अंतिम शासक था उसका क्या नाम था बताएँ। तो बेंगी के राजवंश का जो अंतिम शासक है उसका नाम था विजयादित्य सप्तम। ठीक है, वो अंतिम शासक था, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये तमाम सारे प्रश्न आपसे इंपॉर्टेंट थे जो पूछा जा सकते थे। ओके, अच्छा ये एक प्रश्न और आपका बनता है यहाँ से कि गोदावरी नदी के किनारे राजमहेंद्रपुर नामक जो नई राजधानी बनाई गई थी बेंगी के चालुक्यों के द्वारा, वो किस शासक ने बनाई थी? तो बनाई थी किसने भाई? वो अम्म प्रथम शासक हैं बेंगी के चालुक्य वंश के ही, उन्होंने बनाई थी, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक उपाधि धारण करते हैं कंटिक विजयादित्य या कंटिक बेत, इंपॉर्टेंट है प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से, ध्यान रखिएगा। कौन सा प्रश्न है? कंटिक, ठीक है, कं-, कंठिक कंठिक बेत, कंठिक बेत जो उपाधि है किस शासक ने धारण करी थी बताएं, या कंठिक बेत या फिर कंठिक विजयादित्य, ये उपाधि किस शासक ने धारण करी थी? ये प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये इसकी उपाधि किसने धारण करी थी? विजयादित्य पंचम ने धारण करी थी, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, किसने धारण करी थी? विजयादित्य पंचम ने धारण करी थी। ओके क्लियर। अच्छा, एक व्यक्ति इसी में बेंगी के चालुक्यों में एक फेमस राजा भी हैं, उनका नाम है राज राज नरेंद्र। वो भी उनसे एक प्रश्न बनता है कि वो किसके पुत्र थे, तो विमलादित्य और चोल रानी थी कुंदवा देवी। चूँकि चोल रानी थी इसीलिए प्रश्न फेमस हो जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछता है कि विमलादित्य और चोल रानी कुंदवा देवी का पुत्र कौन था, तो कौन था भाई? वो राज राज नरेंद्र था। ठीक है, राज राज नरेंद्र जो था वो किसका पुत्र था? कुंदवा देवी का पुत्र था, जो कि चोल रानी थी, और विमलादित्य जो कि एक प्रकार से बेंगी के चालुक्य थे, मतलब बेंगी के चालुक्य थे, उन्हीं के पुत्र थे। ठीक है, कौन? राज राज, ठीक है, नरेंद्र। क्लियर, समझ में आ रही चीज़ें? तो इस प्रकार से आपने लगभग और लगभग छः चैप्टर से बनने वाले, शुरुआती चैप्टर से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जान लिया। और शुरुआती चैप्टर्स के बारे में मैंने आपको विस्तार से हर एक चैप्टर से पहले कुछ उसके बारे में मैंने जानकारी दी, उसके बाद में फिर ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में आपको बताया। तो ये आपका लगभग हो गया एक वीडियो, यानी एक model Paper ये यहाँ पर हो गया पार्ट वन। ठीक है, ये होगा क्या आपका पार्ट वन, यानी कि एक प्रकार से ये पहला वीडियो है और एक वीडियो इसके बाद में आएगा जिसमें मैं लास्ट के जो छः चैप्टर्स आपके बच रहे हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। चूँकि छः चैप्टर शुरुआती जो जितने छः चैप्टर थे उसके बारे में मैंने बता दिया, अब इसके बाद में जो चैप्टर्स आपके बच रहे हैं उनके बारे में अगर मैं बताऊं आपको तो उसमें क्या-क्या आपको पढ़ना बाकी है। हमने अभी तक क्या चर्चा कर लिया, हमने अभी तक जो दक्षिण भारत के इतिहास खास करके, अ, सौ ईस्वी से लेकर के तेरह सौ ईस्वी तक का जो राजनीतिक इतिहास रहा दक्षिण भारत का, उसके, उससे एक प्रकार से जो अध्ययन के स्रोत हैं उसको समझा चैप्टर वन में। चैप्टर टू में हमने संगम साहित्य के बारे में जाना, संगम युग के बारे में जाना, उसकी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के बारे में जाना, राजनीतिक संरचना के बारे में जाना, उससे बनने वाले महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में जाना। इसके बाद में हमने चैप्टर थ्री में, अ, पल्लव डायनेस्टी के बारे में, पल्लव वंश के बारे में जाना। हमने चौथे चैप्टर में राष्ट्रकूट वंश के बारे में जाना, राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में जाना। उसके बाद में हमने पांचवें चैप्टर में वातापी के चालुक्यों के बारे में जाना और छठे चैप्टर में हमने किसके बारे में जाना, बेंगी के चालुक्यों के बारे में जाना। अब हम सातवें चैप्टर में किसके बारे में जानेंगे, सातवां चैप्टर जो आपका आएगा अगली वीडियो में हम चर्चा करेंगे। अगले वीडियो में सातवें चैप्टर में हम कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में जानेंगे। उसके बाद में हम आठवें चैप्टर में चोल वंश के, के बारे में जानेंगे। नौवें चैप्टर में हम सुदूर दक्षिण में जो चेर और पांड्य राजवंश रहा उसके बारे में जानेंगे। इसके बाद में हम दसवें चैप्टर में क्षेत्रीय राजवंश जो रहे हैं कुछ उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में। और इसके बाद इसके अलावा ग्यारहवां जो चैप्टर रहेगा आपको उसमें दक्षिण पूर्वी एशिया में जो भारतीय संस्कृति का प्रसार हुआ है उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। बृहत्तर भारत के संदर्भ में एक प्रकार से ग्रेटर इंडिया के रूप में देखने का प्रयास करेंगे। और जो लास्ट चैप्टर होगा आपका बारहवां चैप्टर, उसमें हम दक्षिण भारत में जो सामाजिक और आर्थिक जीवन रहा है उन सामाजिक और आर्थिक जीवन के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। इस प्रकार से आपका संपूर्ण सिलेबस समाप्त हो जाएगा। तो एक वीडियो में हमने एक प्रकार से चर्चा कर ली किसके बारे में, शुरुआती छः चैप्टर के बारे में, और जो अगला वीडियो होगा वो लास्ट के छः चैप्टर के बारे में होगा, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो एक दो दिनों में उसका भी वीडियो आपके समक्ष में दे दूंगा। तो एक प्रकार से आपको दो वीडियो यानी दो घंटे का वीडियो होगा, इसमें आपने पूरे ऑब्जेक्टिव यानी जिनकी परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव होंगी, मात्र दो वीडियो यही देख लीजिएगा, आपका काम खलास। एकदम से परीक्षा में आपको लगभग नब्बे परसेंट तक प्रश्न आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। एक आध प्रश्न इधर उधर हो सकते हैं, बाकी सारे के सारे प्रश्न आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। और जो बातें मैं बीच बीच में बोलता रहता हूँ उन चीज़ों को भी ध्यान देने का प्रयास करें, क्योंकि वो जो बातें बीच में बोलता हूँ वो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, इसीलिए मैं इसको बोलता हूँ। तो आपके लिए वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं जो मैं बीच में वीडियो में आपको बताने का प्रयास करता हूँ, जो चीज़ें आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। तो एक प्रकार से इस वीडियो को जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सभी दोस्तों के पास बता दीजिएगा। चूँकि मैंने प्रश्न तो बना लिए हैं, सारे प्रश्न आपको कल्याणी के चालुक्य से आपको तमाम सारे प्रश्न आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। ये वीडियो दूसरी वीडियो आएगी इसके बाद वाली, उसमें आप देखिएगा बहुत सारे प्रश्नों को उसमें भी हमने रखा है जिसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है, बहुत सारे प्रश्न आपके इन सभी चैप्टर से बनने वाले हैं जो कि हमारे पास जो है पहले से विद्यमान है। हम इस पर चर्चा करेंगे दो तीन दिनों के बाद में, ठीक है। तब तक आप लोग इसको तैयार कर लीजिए छः शुरुआती छः चैप्टर के बारे में, उसके बाद में हम लास्ट के छः चैप्टर के बारे में चर्चा कर लेंगे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। आपको मैं बता दूं यहाँ पर कि ये new model Paper 2023 की परीक्षाओं के लिए है। यहाँ पर आप देखिएगा political history of India लिखा हुआ है। तो यहाँ पर मैं एक बात आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर ये model Paper एक हो गया तो पार्ट वन ये है, और जो दूसरा model Paper मैं दूंगा वहाँ पर ये लाल कलर से जो एक प्रकार से यहाँ पर लिखा हुआ है या सफ़ेद कलर से, ये मैं दो, दूसरे कलर में चेंज कर दूंगा, new model Paper उसको उसमें भी लिख दूंगा, या उसमें मैं ऐसा करूंगा कि सॉल्व model Paper लिख दूंगा, ठीक है। तो उस प्रकार से ऊपर वाला फ्रंट तो आपका थोड़ा चेंज हो जाएगा, तो आपका वो दूसरा पार्ट वो होगा, ठीक है। और पार्ट टू मैं एक प्रकार से टाइटल में लिख भी दूंगा, तो आप लोग समझ जाइएगा उसको, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। Good night I love you. बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। ओके, सभी लोग लाइक जरूर करिएगा चैनल को, धन्यवाद। और मैं चैप्टर वाइज वीडियो जल्द ही प्रोवाइड करवाऊंगा, ओके। तो चिंता ना करिएगा कि चैप्टर वाइज वीडियो नहीं आ रही है। चैप्टर वाइज वीडियो मैं बोर्ड पर आपको पढ़ाने का प्रयास करूंगा, इतिहास में पूरा आपको जानकारी देने का प्रयास करूंगा। इसी प्रकार से हर एक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, तो प्लेलिस्ट आप जरूर देख लीजिएगा। ओके, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।